Welcome friends, आज की वीडियो में हम आपको भगवान विष्णु जी के अवतार वराह उनका स्वरूप बनाना सिखाएंगे। तो हम यहाँ पर पहले क्ले ले रहे हैं। क्ले से आप देख रहे हैं एक तो हमने धरती माता बना दी है और यहाँ पर हम फेस बना रहे हैं वराह शेप में। ये क्ले फ्रेंड्स आप घर पे भी बना सकते हैं, जिसका लिंक हम डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल रहे हैं, तो आप वहाँ जाकर इजीली आपको वीडियो मिल जाएगी। वरना अगर आप वो भी आपके नहीं करना चाहते हैं तो नॉर्मल आप मिट्टी क्ले कुछ हो, जो होता है वो भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इस तरीके से आप देख रहे हैं हमें शेप देनी है और दो ये एक्स्ट्रा हमें थोड़ा हम चीक जो गाल है उनको प्रोमिनेंट दिखाने के लिए मैं एक्स्ट्रा दो बॉल्स बना ली थी सेम साइज़ की, उनको टैप करके इस तरीके से लगा देंगे। तो ये दोनों हमारे अच्छे से आप इसे फ्लैट कर दीजिए, शेप जैसे हमें देनी है। देखिए यहाँ पर मैं टूल्स ना इस्तेमाल करके अपने नेल से ही फ्लैट कर रही हूँ। इन्हें हम अच्छे से ड्राई होने देंगे तब तक जब तक कि ये कम्प्लीटली अंदर से भी ड्राई ना हो जाए। ये देखिए ड्राई होने के बाद ही कुछ इस तरीके से हो, हो गया है। क्योंकि हमें इसे पेंट करना है तो आप किसी भी कलर का कलरलेस क्ले ले सकते हैं। यहाँ पर हम एक्रिलिक कलर ले रहे हैं। एक्रिलिक कलर में हम ब्लू कलर में मैंने थोड़ा सा वाइट अमाउंट मिक्स कर लिया था, तो थोड़ा सा अच्छा शेड ऑफ ब्लू, क्योंकि हम पूरा ब्लू में ही बनाने वाले हैं, ब्लू कलर में ही। तो यहाँ पर हम पेंट कर रहे हैं। फ्रेंड्स अगर आप हमारे नए व्यूवर हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें बेल बटन के साथ। उससे क्या होगा, आपकी जब भी हम नई वीडियो डालेंगे तो आप तक सबसे पहले आपको ही उसकी नोटिफिकेशन आएगी मैसेज की तरह। तो ये जब कम्प्लीटली हमारा ड्राई हो गया है तो आप चाहें तो पेंसिल से भी रफ पहले ड्रॉ कर सकते हैं। और फिर यहाँ पर मेरे पास ये O H P thin marker है जो कि स्टेशनरी शॉप में आपको इजीली मिल जाएगा। नहीं आप अगर ये नहीं अवेलेबल है तो आप थिन ब्रश से भी ये काम कर सकते हैं। और फिर हम आई के अंदर जो है वाइट पेंट जो है फिल कर रहे हैं। ये ड्राई होने में थोड़ा सा टाइम लेगा, तब तक हम अपना नेक्स्ट काम कर लेते हैं। तिलक बना रहे हैं, यहाँ पर वाइट कलर का तिलक बना रहे हैं और सेंटर पार्ट इसमें रेड कलर से फिल कर रहे हैं। अब यहाँ पर वाइट रेड कलर में ही हमने थोड़ा सा amount of red red mix कर दिया था, तो ये लाइट पिंक कलर का हमारा बन गया है। तो उससे हम आप देख रहे हैं आगे और पीछे की तरफ कुछ इस तरीके से बना दिया है। अब यहाँ पर आप देख रहे हैं कि हम इयरिंग बना रहे हैं। तो इयरिंग बनाने के लिए आप यहाँ पर हेड पिन्स है, मोती हैं। हेड पिन को हम थोड़ा सा कट कर लेंगे और इसे ट्विस्ट कर देंगे और इसे क्लोज करके एक लूप जैसा बना देंगे। तो मेटल स्टड बेस उसके अंदर चला गया है। तो इस तरीके से हमारे कुंडल बन गए हैं इयरिंग। अब यहाँ पर हम मुकुट बना रहे हैं। वराह जी का मुकुट थोड़ा सा डिफरेंट होगा यहाँ पर। ये बैक साइड ऑफ मुकुट की, ये जो पेपर आप देख रहे हैं ये थोड़ा सा हार्ड शीट हमें चाहिए होती है, तो मैं नॉर्मली ओल्ड इनविटेशन कार्ड जो हमारे पास पड़े रहते हैं मैं उससे बना लेती हूँ। तो यहाँ पर हम कोन जैसा बना रहे हैं, मेजर करके हम बना देंगे।
फिर मैं गोल्डन कलर का पेंट लेकर से हम यहाँ पर कर रहे हैं। आपके पास गोल्डन कलर नहीं है तो दैट्स ओके, आप गोल्डन कोई शीट हो वो भी चिपका सकते हैं। जब ये अच्छे से ड्राई हो जाएगा तो हमारे पास ये राइन स्टोन्स हैं कुछ, तो हम उसको यहाँ पर लगा रहे हैं थोड़ा डेकोर करने के लिए। फ्रेंड्स, एक क्विज़ मैं यहाँ पर आपके लिए रख रही हूँ। लास्ट जो हमने नरसिम्हा जी के लिए में रखा था उसमें आप लोगों का बहुत अच्छा रिस्पॉन्स आया, बहुत लोगों ने अपने जवाब दिए। Thank you so much for that. यहाँ पर भी मैं पूछना चाहूँगी कि प्लीज़ आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा कि वराह जी विष्णु जी के कौन से नंबर के अवतार हैं। तो अब ये देखिए हमने पूरा मुकुट अच्छे से डेकोरेट कर लिया है। अब इसे सूखने देंगे अच्छे से, तब तक जो है यहाँ पर हम नेकलेस बना लेते हैं, क्योंकि सारे ऑर्नामेंट्स हमें बनाने हैं। तो हम सेम ही जो हमारे पास कुंदन है या ये चक्री आप देख रहे हैं उसी से ही सब कुछ बना सकते हैं। ग्लू लगाकर हम इसे ड्राई होने देंगे। अब सेम पेपर, ये जो हार्ड पेपर हमने लिया था वाइट, उसी से ही यहाँ पर आप देखेंगे कि हम दांत भी बना रहे हैं। दोनों ऑपोजिट साइड्स में हमें बनाने हैं, ये बात का हमें ध्यान रखना है। और ये इस तरीके से हम चिपकाएंगे। अब हमारी आई का जो सेंटर पार्ट है वो ड्राई हो चुका है। हम पेन से ही आई बॉल बना रहे हैं और अंदर आप चाहें तो लाइट ब्राउन, लाइट ग्रीन कोई भी कलर फिल कर सकते हैं। जब वो ड्राई हो जाए तो आई बॉल को ब्लैक जो है पेंट कर देंगे। और हम यहाँ पर ये जो दांत हैं उनको भी चिपका रहे हैं। रियलिस्टिक आई लुक देने के लिए हम उसमें एक और आउटलाइन कर सकते हैं अच्छे से, और वाइट डॉट सेंटर जो आई बॉल रहते हैं उसमें लगा सकते हैं। अब क्योंकि हम पूरा दोबारा से बना रहे हैं बाल, तो हम पहले बेस को कलर कर रहे हैं और यहाँ पर हम ऊन का इस्तेमाल कर रहे हैं बाल बनाने के लिए। ये देखिए एक लेंथ की हम धागा कट कर लेंगे, सेम फिर उसी लेंथ के हमें धागे लेने हैं। और ये स्टिक ले लीजिए, कोई डंडी है या फिर जो हमारा पेंट ब्रश होता है आप उसको भी यूज़ कर सकते हैं इसकी जगह पर। इस तरीके से नॉट्स बांधने हैं और फिर हम इसमें ग्लू लगा देंगे। वाइट ग्लू लगाने के लिए ड्राई होने देंगे। जब ये अच्छे से सूख जाएगा आप देखेंगे कि सारे बंचेस जो है एक साथ स्टिक हो गए हैं। तो अब उनको धीरे धीरे हम निकाल देंगे। यहाँ पर आप देख रहे हैं जो हमने धरती में जो कलर करने के लिए रखा था वो अच्छे से अब सूख गया है। जब वो अच्छे से ड्राई हो जाएगा तब हम यहाँ पर कलर कर रहे हैं। ब्लू कलर कर रहे हैं, थोड़ा पार्ट हमें ग्रीन कलर से भी करना है। तो पूरा जो ग्लोब जैसा हमारा अर्थ रहता है वही लुक देना है। तो धीरे धीरे करके हम ये सारा कर देंगे। अब हमारे बाल भी आप देख रहे हैं अच्छे से ड्राई हो चुके हैं, पेंट भी ड्राई हो गया है। तो अब यहाँ पर हम चिपकाना शुरू करेंगे ग्लू लगाकर। हम यहाँ हॉट ग्लू कर रहे लगा रहे हैं। आपके पास ये नहीं है तो नॉर्मल ग्लू लगाकर आपको थोड़ी देर रखना होगा, क्योंकि ये तो इंस्टेंटली यू चिपक जाता है। आप दूसरा कोई यूज़ करो तो उसके लिए थोड़ी देर आप उसे रख दीजिए। यहाँ पर आप लेंथ को ट्रिम करके एक लेंथ के बाल बना देंगे, कुंडल हम पहना देंगे यहाँ पर, ये देखिए।
अब ये जो नेकलेस हमारा ड्राई हो चुका है वो भी हम यहाँ पर लगा देंगे। मुकुट अभी नहीं, एंड में हम लगाएंगे। अब यहाँ पर हम धोती बना रहे हैं, तो मैं यहाँ पर येलो कलर का कपड़ा ले रही हूँ। आप चाहें कोई और कलर का कपड़ा भी ले सकते हैं। तो धोती को हम आप पीछे की तरफ एक्स्ट्रा जो है आप देख रहे हैं, हम यहाँ पर पीछे से आगे की तरफ ले जा रहे हैं और आगे चिपका देंगे। तो हमारी धोती यहाँ पर बन गई है। अब धोती के ऊपर एक प-, कपड़ा रहता है, उसका नाम भी हमें नहीं पता है, बट आपको अगर पता है तो ज़रूर कमेंट बॉक्स में मुझे भी बताइएगा। तो ये चिपका देंगे अच्छे तरीके से। और वेस्ट बेल्ट का काम दिखाने के लिए हम यहाँ पर गोल्डन लेस का इस्तेमाल कर रहे हैं। अब ये मेरे पास लेस है, आपके पास लेस क्योंकि इजीली मिल जाती है शॉप्स में, तो हम लेस का इस्तेमाल कर रहे हैं। आपके पास अगर बॉल चेन है तो आप बॉल चेन या स्टोन चेन से भी ये ऑर्नामेंट्स दिखा सकते हैं कि ये ब्रेसलेट का जो काम है। दोनों बाजू में हम यही लगा देंगे। अब नेल्स को हम वाइट पेंट से पेंट कर रहे हैं, आप देख रहे हैं थोड़ा लंबे की तरफ हम स्ट्रोक करेंगे ताकि वो थोड़े दिखाई दें, प्रोमिनेंट हो। इन्हें अच्छे से ड्राई होने देंगे। अब जनेऊ हम बना रहे हैं। जनेऊ का बनाने के लिए हमने नॉर्मल जो धागा होता है उसको डबल कर लिया है और उस पर नॉट बांध देंगे और एक्स्ट्रा धागे को हम यहाँ पर कट रहे हैं। तो ये हमारा जनेऊ भी बनकर तैयार हो गया है। मुकुट आप देख रहे हैं दोनों पार्ट हमें चिपकाने हैं, तो अंदर की तरफ यहाँ पर ग्लू लगा रहे हैं ताकि मुकुट अच्छे से बालों के साथ स्टिक हो जाए और नहीं निकले। पीछे वाला पार्ट में भी ग्लू लगाकर पीछे की तरफ लगा देंगे। तो ये देखिए मुकुट हमारा तैयार हो गया है। अब ये हम यहाँ पर भुजाएं बना रहे हैं, जो एक्स्ट्रा भुजाएं रहती है उसके लिए हम यहाँ पर फॉर्म शीट का इस्तेमाल कर रहे हैं। फॉर्म शीट, अ, आपको स्टेशनरी शॉप में मिल जाएगी इजीली या क्राफ्ट शॉप में। तो भुजाओं, बाजुओं का जो डायरेक्शंस है वो बहुत हमें ध्यान रखना है कि किस साइड में कौन सी बाजू आपको रखनी है। यहाँ पर हमें एक उंगली दिखाई हुई है क्योंकि हमें सुदर्शन चक्र दिखाना है एक बाजू में। सेम जो बाजू में हम, अ, ज्वेलरी का इस्तेमाल करेंगे वही हमें इन बाजुओं में भी करना है। तो दोनों में हम यहाँ पर देखिए चिपका रहे हैं। दोनों बाजुएं ऑपोजिट होनी चाहिए, इसका ध्यान ज़रूर रखें। और इसी लेस से हम सुदर्शन चक्र भी बना रहे हैं। आप देखिए यहाँ पर हम चिपका रहे हैं तो ये एकदम सुदर्शन चक्र जैसा जैसा लग दिख रहा है। अब यहाँ पर शंख हम बनाएंगे एक बाजू में, तो वाइट लेकर हम इसको कट कर लेंगे और टॉप पार्ट ऑफ शंख को हम गोल्डन से दिखाएंगे। सेम उसके लिए भी हम यहाँ पर लेस का ही इस्तेमाल कर रहे हैं और उसको एक हाथ में चिपका देंगे। तो हमारे ये शंख भी रेडी हो गए हैं।
दोनों भुजाएँ रेडी हैं। अब यहाँ पर हम कान बना रहे हैं। कान आप चाहें तो क्ले से बनाकर भी चिपका सकते थे, बट ये मुझे थोड़ा इजी और सिंपल लगा जो कि लाइट वेट में है। तो और अंदर की तरफ हम पिंक कलर का पेपर चिपका रहे हैं। आप चाहें तो जो पिंक कलर हमने नाक में किया है, नोज़ में किया है, वही कलर यहाँ पर आप पेंट भी कर करके लगा सकते हैं। तो दोनों कानों में हम ये चिपका रहे हैं। ये हमारे कान चिपक गए हैं। अब एक हाथ में हमें कमल का फूल दिखाना है, तो पेपर लेकर हम कमल का फूल ड्रॉ कर रहे हैं और फिर हम उसे कट कर लेंगे और इसकी स्टिक बना देंगे। तो ये हमारा कमल का फूल भी तैयार हो गया है। तो अब इन भुजाओं को हम पीछे की तरफ चिपका देंगे। हमें डायरेक्शंस का बहुत अच्छे से ध्यान रखना है कि कौन सी भुजा किस तरफ होगी। तो दोनों हमारी बन गई है। अब यहाँ पर आप देख रहे हैं जो हमने कमल बनाया है, कमल का फूल, वो भी हम चिपका देंगे एक हाथ में। और हम ये जो कान बनाए हैं उनको भी बहुत केयरफुली हमें डायरेक्शंस देखकर चिपकाना है दोनों तरफ। ये हमारा कान भी तैयार हो गए हैं। अब ये फूलों की माला का टच देने के लिए हम यहाँ पर पाइप क्लीनर का इस्तेमाल कर रहे हैं, तो उसको भी हम चिपका देंगे अच्छे से सेट करके। ये जो गदा है ये आप हनुमान जी की वीडियो में देख सकते हैं कैसे बनाते हैं, हमने वहाँ दिखाया हुआ है। और ये अर्थ हमने यहाँ पर धरती माँ चिपका दी है। I hope आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई हो। पसंद आई है तो लाइक शेयर करना ना भूलें। जय विष्णु भगवान जी की।